Geography class seventh NCERT chapter two inside our earth. Hello and welcome, स्वागत है आपका SamajikGyan पे। आज हम जानेंगे कि पृथ्वी के अंदर कौन कौन सी सतहें हैं या पृथ्वी के अंदर का स्ट्रक्चर किस प्रकार का है। The earth our homeland is a dynamic planet. It is constantly undergoing changes inside and outside. Have you ever wondered what lies in the interior of the earth? What is the earth made of? पृथ्वी जो है वो हमारा होमलैंड है जहाँ हम रहते हैं। एक बहुत ही डायनेमिक प्लैनेट है। ये अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से क्या होते हैं, इसमें चेंजेस होते रहते हैं। और आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि पृथ्वी के अंदर जो इंटीरियर है, उसका अंदर का अंदरूनी हिस्सा है, वो किस प्रकार का है और वो कैसा क्या है, कैसे बना है। तो चलिए शुरू करते हैं। Interior of the earth just like an onion. किस तरह का है? जैसे प्याज होता है, प्याज के अंदर एक छिलका हटाओ दूसरा आता है, दूसरा हटाओ तीसरा आता है, मतलब सतह पे सतह है। The earth is made up of several concentric layer with one inside another. The uppermost layer over the earth surface is called the crust. सबसे ऊपरी हिस्सा क्रस्ट कहलाता है और ये किस तरह का है? जैसे सतह दर सतह प्याज होता है, उसी तरह से पृथ्वी भी है। It is the thinnest of all the layers. ये सबसे पतली लेयर है, कौन सी? क्रस्ट, ऊपरी हिस्सा जो है। It is thinnest of all the layers. It is about 35 kilometer on the continental masses and only 5 kilometer on the ocean floors. 35 kilometre ये लेयर है जहाँ पे आपका कॉन्टिनेंटल्स हैं, जहाँ पे महाद्वीप हैं, और उसके अलावा 5 किलोमीटर ये ओशन में है, इतनी ही इसकी डेप्थ है। The main mineral constituents of the continental mass are silica and alumina. जो मेन कंटेंट है इसके अंदर वो क्या चीज़ें हैं? दो चीज़ें, एक सिलिका है इसके अंदर और एक एल्यूमिनिया है। It is thus called shale. Silica plus alumina, इन दोनों को क्या कहते हैं? Shale. The oceanic crust mainly consist of silica and magnesium. It is therefore called sima. Silica plus magnesium.
Just beneath the crust is the mantle which extend up to a depth of 2900 kilometre below the crust. अब उसके नीचे क्या है, मेंटल जिसे कहते हैं, मेंटल का पार्ट आता है जो कि अप्रॉक्सीमेटली 3000 किलोमीटर यानी 2900 किलोमीटर है। इसके बाद नेक्स्ट आता है the inner most layer is the core. जो सबसे अंदर है उसको क्या कहते हैं, कोर कहते हैं। With a radius of about 3500, साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर यानी 3500 किलोमीटर का इसके अंदर का हिस्सा है जो कोर कहलाता है। It is mainly made up of nickel and iron. ये किससे बना हुआ है, निकल और आयरन से बना है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, and is called NIFE, N I F E, nickel plus ferrous यानी iron. The central core has very high temperature and pressure. जो इसका अंदरूनी भाग है, केंद्र का जो हिस्सा है, सेंट्रल मतलब केंद्र का जो हिस्सा है, केंद्र का कोर जो है वो बहुत ज़्यादा, उसका टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा है और उसका प्रेशर भी बहुत ज़्यादा है। इसीलिए इसकी गर्मी की वजह से क्या होता है, अंदर की चट्टानें क्या होती हैं, मेल्ट हो जाती हैं। आपको पता है कि जब ज्वालामुखी फूटता है तो उसमें क्या निकलती है, पिघली हुई चट्टानें निकलती हैं। रॉक्स एंड मिनरल्स, चट्टानें और खनिज। The earth's crust is made up of various types of rocks. Earth की जो क्रस्ट है वो अलग-अलग चट्टानों से बनी है। Any natural mass of mineral matter that makes up the earth crust is called a rock. जो भी किसी भी मिनरल से बनती है, जब एक जगह एक जैसा मिनरल इकट्ठा हो जाता है तो उससे मिलके जो बनती है वो उसे क्या कहते हैं, चट्टान कहते हैं। Rocks can be of different colour, size and texture. Rocks क्या हैं, चट्टानें जो हैं वो अलग-अलग कलर की, साइज़ की और टेक्सचर की हो सकती हैं। टेक्सचर का मतलब होता है कि खुरदरी भी हो सकती है, चिकनी भी हो सकती हैं, शाइनी भी हो सकती है और डल भी हो सकती हैं। जैसे अगर किसी चट्टान के अंदर सोने के कंटेंट हैं, गोल्ड का वो है, तो वो उसमें येलो पार्ट, शाइनिंग पार्टिकल्स जो है वो दिखाई देते हैं और वो थोड़ा सा कैसा होता है हिसाब किताब उसका कि वो थोड़ा सा देखने में अलग से ही पता लगता है, वो बहुत ज़्यादा शाइन नहीं होता। इसके उल्टा जहाँ माइका की खानें होती हैं, अभ्रक की खानें होती हैं। अब माइका क्या होता है, आपने इससे लास्ट चैप्टर में पढ़ा था, ये मेकअप बनाने के, आपने देखा ना जो मेकअप करते हैं तो उसमें एक हल्का सा चमक आती है, शाइन आती है स्किन के ऊपर और आँखों के ऊपर भी लगाते हैं वो ग्लिटर टाइप का, तो वो सारे जो मेकअप का आइटम है वो माइका से यानी अभ्रक से बनता है। और उसकी चट्टानें कैसी होती हैं, उनमें चट्टानों के अंदर जैसे पेपर की वो होती है ना लेयर, उस तरह से ये मटेरियल वहाँ से निकाला जाता है। तो अलग अलग टेक्सचर होता है उनका रॉक्स का। There are three major type of rocks, igneous rocks, sedimentary rocks and metamorphic rocks. इनके बारे में आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा हुआ है। When the molten magma cools it become solid rocks, thus formed are called igneous rocks. ठीक है, जब पिघली हुई चट्टानें बाहर आती हैं ज्वालामुखी से और आके ठंडी हो जाती हैं, तो जो चट्टानें बनती हैं उसको हम क्या कहते हैं, एग्नीशियस रॉक कहते हैं। ज़्यादातर ये कैसी होती हैं, काली होती हैं, क्योंकि जो कुछ भी उसके अंदर होता है वो सब कुछ मेल्ट हो चुका होता है, जल चुका होता है, है ना। They are also called primary rocks. इनको क्या कहते हैं, प्राइमरी रॉक्स कहते हैं। प्राइमरी रॉक्स का मतलब प्राथमिक चट्टाने कहते हैं। There are two types of igneous rocks, intro intrusive rocks and extrusive rocks. तो can you imagine lava coming out from the volcanoes? Lava is actually fiery red molten magma coming out from the interior of the earth on its surface. When this molten lava comes on the earth's surface, it rapidly cool down and become solid. ठीक है, जब सबसे पहले क्या होता है, मेल्टन रॉक्स होती हैं जो क्या आती हैं, वॉल्केनो जैसी फटता है तो बाहर आती हैं, और बाहर आके ये मेल्टन जो मैग्मा है ये जल्दी से ठंडा हो जाता है। जब ठंडा हो जाता है तो ठंडा होने के साथ ही ये कठोर हो जाता है, सॉलिड हो जाता है एकदम से। और इससे जो रॉक्स बनती हैं वो आपकी एग्नीशियस रॉक्स होती हैं। Rocks formed in such a way on the crust are called extensive igneous rocks. इसको क्या कहते हैं, एक्सट्रक्सिव एग्नीशियस रॉक्स कहते हैं। They have a very fine grain structure. For example basalt. Basalt जो है यही पिघली हुई चट्टानों का बनी हुई एक ऊपर की लेयर होती है। The Deccan plateau is made up of basalt rocks. जो दक्षिणी पठार है भारत में वो इन्हीं बेसाल्ट रॉक्स का बना हुआ है। तो मिट्टी कैसी होगी, काली, कठोर और बहुत ज़्यादा कैसा सॉलिड रहेगा। The Deccan Plateau is made up of basalt rocks. Sometimes the molten magma cool down deep inside the earth's crust. Solid rocks so formed are called intrusive igneous rocks. अगर बाहर आके ठंडी हो जाती है तो वो एक्सट्रक्सिव होती है, और अगर अंदर ही ठंडी हो जाती है, जो मैग्मा है जो बाहर नहीं आता है वो अंदर भी रहता है तो वो अंदर ही ठंडा हो जाता है, तो फिर वो क्या हो जाता है, इंट्रक्सिव एग्नीशियस रॉक्स हो जाता है।
Since they cool down slowly they form large grains. Granite is an example of such a rocks. Grinding stones used a prepare paste powder of spices and grains are made of granite. ठीक है, ग्रेनाइट जो है वो एग्जाम्पल है इस तरह की रॉक्स का जो अंदर ठंडी हो जाती हैं, सतह पर आके ठंडी नहीं होती। और ग्राइंडिंग स्टोन जो होते हैं, ग्राइंडिंग स्टोन क्या होते हैं, जिनको पत्थरों को यूज़ करते हैं ना हम पीसने के लिए, चक्की के जो पत्थर होते हैं वो पत्थर इन्हीं उनसे बनते हैं, इन्हीं रॉक्स से बनाए जाते हैं, जिससे हम क्या करते हैं <coughs> पेस्ट बनाने में, पाउडर बनाने में, स्पाइसेस और ग्रेन्स को क्या करते हैं, पीसने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। इसको ग्रेनाइट का पत्थर कहा जाता है। Rocks roll down cracks and hit each other and are broken down into small fragments. These smaller particles are called sediments. Sedimentary rocks आपने पिछले उसमें पढ़ा था, तो ये क्या है, जो टूट फूट से जो बनती हैं चट्टानें। पत्थर क्या है, हवा से, पानी से, मिट्टी से और क्या कहते हैं धूप से चटकते हैं, एक दूसरे से रगड़ खाते हैं, घिसते हैं, तो उससे क्या बनता है, पाउडर टाइप का बनता है। और वो जैसे बहते बहते एक जगह गया, फिर उस पर एक लेयर पड़ी, फिर दूसरी लेयर पड़ी, फिर तीसरी लेयर पड़ी, और इस तरह से वो धीरे धीरे करके सॉलिड हो गया। और इस तरह के जो रॉक्स होती है उनको सेडिमेंट्री रॉक्स कहते हैं। ये ज़्यादातर आपको समुद्र के किनारे मिलेंगी। For example sandstone is made up of grain of sand, ठीक है ना। पत्थर का जो एक पत्थर, पत्थर से बनी हुई जो चट्टानें होती हैं जिनको सैंडस्टोन कहते हैं, वो इन्हीं इसी तरह की सेडिमेंट्री रॉक्स का पार्ट होता है। These rocks may also contain fossil of plant, animals and other micro organism that once live on them. और ये रॉक्स किस तरह की होती हैं कि इन्हीं में ही जैसे फॉसिल्स होते हैं, फॉसिल्स क्या होते हैं, जो मरे हुए लोग, मरे हुए जीव होते हैं उनकी हड्डियाँ होती हैं, तो इन्हीं में ही दब जाती हैं, उसके ऊपर दूसरी मिट्टी की लेयर पड़ गई तो वो उसी में ही दब गई, तो ये भी उसी रॉक का पार्ट हो गई। तो इसके अंदर क्या मिलता है, तो इसके अंदर आपको मिलता है फॉसिल ऑफ प्लांट, एनिमल और अलग अलग जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो भी इसी के अंदर पाए जाते हैं। Igneous and sedimentary rocks can change into metamorphic rocks under great heat and pressure. For example, clay changes into slate and limestone into marble.
ठीक है, बहुत ज़्यादा एग्नीशियस जो रॉक्स होती हैं और सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं, जब इनको बहुत ज़्यादा हीट और प्रेशर मिलता है तो ये चेंज हो जाती है। जैसे मिट्टी की जो रॉक्स होती हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं, वो स्लेड में बदल जाती हैं और लाइम स्टोन जो होता है, चूना पत्थर जो होता है, वो मार्बल में बदल जाता है। मार्बल का पत्थर तो आपने देखा होगा, सभी के घरों में आजकल कॉमन है देखना। Rocks are very useful to us. चट्टानें हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। The hard rocks are used for making road, houses and buildings. You used you use stone in many games, for example seven stones, pitho, hopscotch, five stone. Find out some more such games by asking your grandparents and neighbours etcetera. तो आपने रॉक्स, ये पत्थर जो होते हैं, इनको हम कैसे यूज़ करते हैं? हम खेलते हैं ना, रोड बनते हैं, घर बनते हैं, बिल्डिंग बनती है, और कई बार हम पिट्ठू भी खेलते हैं, सात पत्थर रख के पिट्ठू खेलते हैं, गिट्टी खेलते हैं, स्टापू खेलते हैं। तो ये सारे गेम्स जो हैं ये सब हम पत्थरों को यूज़ करके या इन्हीं छोटे छोटे आर उनको यूज़ करके खेलते हैं। Collect the picture of some monuments and find out which are the rocks used to build them. Two pictures have been collected for you. इस तरह के ही पिक्चर्स आपको कलेक्ट करनी है। You will surprise to know that one type of rocks change into change to another type of under certain condition in a cyclic manner. This process of transformation of the rocks from one to another is known as rock cycle. You have already learned when the molten magma cools, it solidifies to become igneous rock. These igneous rocks are broken down into small particles that are transported and deposited to form of sedimentary rocks. When the igneous and sedimentary rocks are subjected to heat and pressure, they change into metamorphic rocks. The metamorphic rocks, which are still under great heat and pressure, melt down to form molten magma. This molten magma again can cool down and solidify into igneous rock. अब यहाँ आपको बता दिया कि अलग-अलग तरह की जो चट्टानें होती हैं उनमें भी एक प्रोसेस है जो कंटिन्यू चलता रहता है टूट फूट का।
पहले बनी, जैसे यहाँ फर्स्ट उसमें दिखाया मैग्मा है ये, तो ये क्या है, पिघली हुई चट्टानें ज़मीन में एक्सट्रीम प्रेशर होने की वजह से ऊपर की सतह फाड़ कर बाहर आ जाती हैं, ठंडी हो जाती है, एग्नीशियस रॉक बन जाती है। फिर वो एग्नीशियस रॉक्स गर्मी, सर्दी, बारिश होती है, हवा, धूप की वजह से प्रेशर पड़ता है और उस पर पानी पड़ता है तो उससे बनती हैं सेडिमेंट्री रॉक्स। सेडिमेंट्स निकलते हैं ना, मतलब पत्थर टूटते फूटते हैं तो मिट्टी के फॉर्म में आते हैं, उससे मिलकर जो चट्टानें बनती हैं वो सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं। फिर यही सेडिमेंट्री रॉक्स जब इन पे फिर से प्रेशर पड़ता है तो ये अपना रूप बदलती हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स में चेंज होती हैं। और मेटामॉर्फिक रॉक्स पे जब एक्सट्रीम प्रेशर पड़ता है, गर्मी पड़ती है, तो वो फिर से मैग्मा में चेंज होती है। तो इस तरह से ये प्रोसेस जो है ये चलता रहता है और मैग्मा बाहर आके क्या होता है, ठंडा होता है और फिर से सेम चीज़ ये मेल्टन रॉक्स किस क्या चीज़ बन जाती है, एग्नीशियस रॉक्स बन जाती हैं। Rocks are made up of different minerals. Minerals are naturally occurring substances which have certain physical properties and definite chemical composition. Minerals are very important to humankind. Some are used as fuel, for example coal, natural gas and petroleum. They are also used in industries, iron, aluminium, gold, uranium, etc. in medicine, in fertilizer, etc. ये रॉक्स जो हैं इनमें अलग-अलग तरह के मिनरल्स होते हैं। मिनरल्स यानी खनिज होते हैं, और ये खनिज जो है ये प्राकृतिक रूप से अलग-अलग सब्सटेंस को कैरी करते हैं। सब्सटेंस मतलब अलग-अलग तरह के तत्व उनके अंदर रहते हैं जिनके अंदर फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं और एक कुछ केमिकल्स की कंपोजिशन उसके अंदर होती है जिसको हम, हम मतलब ह्यूमन बीइंग्स जो हैं उसको अलग-अलग तरह से यूज़ करते हैं। जैसे कोयला निकलता है, नेचुरल गैस निकलती है, पेट्रोलियम निकलता है। ये सब कहाँ से मिलता है हमें? इन्हीं रॉक्स से मिलता है। और ये हमारे लिए यूज़फुल है क्योंकि आयरन, एल्यूमिनियम, गोल्ड, यूरेनियम वगैरह को हम अलग-अलग चीज़ों में, कामों में यूज़ करते हैं। लोहा हम कैसे कैसे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, सोना, यूरेनियम मेडिसिन में यूज़ करते हैं, फर्टिलाइज़र वगैरह बनाते हैं। यानी जो चट्टाने हैं वो हमारे लिए, ह्यूमन बीइंग्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो अब आपको ये एक चैप्टर समझ आ गया होगा, और अगर कोई दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का आंसर ज़रूर करूँगी। और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और जो चीज़ें मैं बताती हूँ उनको ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। Thank you, thanks for watching.